ऐसा कहा जाता है कि जीवन में प्रबंधन का बहुत बड़ा महत्व होता है और हमारी इस सृष्टि की जो रचना की गई, जब दुनिया बसी तब प्रबंधन नाम के इस शब्द को ईजाद किया गया। इस, इस शब्द को लेकर तमाम तरह की रिसर्च भी हुई। आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, इस दौर में जल प्रबंधन, जी हाँ, बेहतर ढंग से जल प्रबंधन हो, इस मुद्दे पर लड़ाई लड़ रहे हैं और लोगों को बार-बार ये पाठ पढ़ा रहे हैं कि जल है तो कल है। MP news की इस खास पेशकश में आप सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत है। इस खास पेशकश में आज हमारे साथ एक ऐसे मेहमान जुड़ने जा रहे हैं जो कि लगातार जिस तरह से समाज सेवा करते हैं, जिस तरह से उनका इंजीनियर ब्रेन लगातार वाटर मैनेजमेंट फॉर्मूला बना रहा है और अब वो लगातार अपने इस लड़ाई के चलते, अपनी इस कवायद के चलते वाटर एक्टिविस्ट के तौर पर जाने पहचाने जाने लगे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं श्री अजीत सिंह नारंग साहब की। नारंग साहब, MP news की इस खास पेशकश में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और हम यहाँ पर दर्शकों को कुछ बताएं कि किस तरह से जो है आप वाटर मैनेजमेंट के लिए काम कर रहे हैं। एक बीड़ा आपने इस उम्र में भी उठाया है और आज के नौजवानों को पाठ पढ़ा रहे हैं कि किस तरह से वो अपने जीवन में बेहतर जल प्रबंधन को जो है क्रियान्वित करें। किस तरह से आपको ये ख्याल आया और आज आपको क्या लगता है, क्या वाकई में इस आधुनिक युग के बदलते परिवेश में बेहतर जल प्रबंधन का पाठ हर नागरिक को पढ़ना होगा, भारतवासी को पढ़ना होगा?
आज से 20 वर्ष पूर्व जब लगातार इस देश में सूखा पड़ा और जिस भयावह जल संकट का हमने सामना किया,
जी। जी। जी, जी।
उस समय उस जल संकट समस्या ने हमारे सामने प्रश्न उठा दिया कि इस संकट से हमेशा के लिए कैसे निजात पाई जाए।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
हमने अध्ययन किया, विश्व के अनेक देशों में सूखा पड़ा,
हम्म, हम्म,
जल संकट समस्या उपस्थित हुई।
जी।
उन्होंने इस समस्या का अध्ययन किया, उस अध्ययन के अनुसार उस देश की जल नीतियां निर्धारित हुई, उन्हें साहसिक तरीके से लागू किया गया और जल संबंधी सभी गतिविधियों को, चाहे वह स्रोत के चुनाव की बात हो अथवा जल शुद्धिकरण की बात हो, जल वितरण की बात हो, जल दर निर्धारण की बात हो, जल दर वसूली की बात हो अथवा रिचार्जिंग की बात हो, रिसाइकलिंग की बात हो, डबल पाइप, सारी की सारी गतिविधियों को वो एक छत के नीचे लाए और उसका हल सुझाया और सदैव के लिए जल संकट से मुक्त हो गए।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, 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 जी। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
इन अध्ययनों ने हमें भी प्रेरित किया कि हम भी हमारे देश में जल संकट समस्या से कैसे निजात पा सकते हैं।
जी। बिल्कुल ठीक बात है।
चूँकि indore का जल 70 किलोमीटर दूर से 144 करोड़ रुपए बिजली के खर्च से 2000 फीट ऊंचाई से लेकर प्रदाय किया जाता है और यह देश का सर्वाधिक महँगा जल है।
बिल्कुल। जी, जी।
तो हमने यह सोचा कि अगर हमने indore का जल संकट समस्या का हल खोज लिया तो इसका हल जो है वह देश के अन्य शहरों में भी हमें हल देने में मार्गदर्शन प्रदान करेगा।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
विश्व के अनेक देशों के अनुसार हमारे देश में भी जल दर नीतियाँ बनी,
हम्म।
लेकिन उनका पालन नहीं हुआ। सर्वप्रथम जो जल संबंधी नीति बनी वह थी उन्नीस सौ तिरानवे की फुल कॉस्ट रिकवरी पॉलिसी।
जी। जी।
उसके अंतर्गत स्रोत के से जल प्राप्त करने में, उसके शुद्धिकरण में, उसके रखरखाव में आपकी नोटी टोटी तक जितना भी खर्च आता है उसके अनुसार वह सारा का सारा उपभोक्ता को देना ही होगा।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन किसी भी प्रदेश की सरकार ने इसको लागू नहीं किया गया। राज्य सरकारें जो है जिनका कर्तव्य था वह नगरीय निकायों पर थोपती रही।
जी।
नगरीय निकाय जो है वित्तीय स्थिति खराब होने के कारण इसको लागू नहीं करते रहे और ना उन्होंने राजनीतिक साहस दिखाया कि हम इसको नो प्रॉफिट नो लॉस की योजना बना दें। इसके पश्चात 2002 में भी राष्ट्रीय जल नीति बनी, 2012 में भी संशोधन हुए, 2014 में भी संशोधन हुए, लेकिन दुर्भाग्य है कि शासकीय नीतियों को शासकीय विभागों ने और सरकारों ने लागू नहीं किया।
जी। जी, जी, जी।
सचमुच में वही कारण है जिसके कारण आज दो तिहाई से अधिक देश का हिस्सा जल संकट से जूझ रहा है।
जूझ रहा है। बिल्कुल ठीक।
आज से 20 वर्ष पूर्व जब हमने अध्ययन किया, इसकी पूरी रिपोर्ट तैयार की, एक प्रमुख समाचार ने 7 दिन तक एक पृष्ठ पूरा इस रिपोर्ट का प्रकाशित किया, जिसको पढ़कर तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री दिग्विजय सिंह ने 17 मई 2003 को हमें भोपाल बुलाया अपने आवास पर, उनकी उपस्थिति में, मुख्य सचिव की उपस्थिति में और अन्य प्रमुख सचिवों और विभागाध्यक्ष की उपस्थिति में, में हमसे पा, इसका पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन करवाया। एक घंटे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन चला, उसके बाद प्रश्न उत्तर हुए और अंत में दिग्विजय सिंह जी ने कहा कि मैं पूरी तरह संतुष्ट हूँ, प्रदेश को जल संकट से इसी अवधारणा के अनुसार हम मुक्ति दिला सकते हैं और तीसरी बार मुख्यमंत्री बनते ही मैं इस रिपोर्ट को लागू करूँगा। उसके कुछ दिनों पश्चात ही प्रमुख सचिव जी का हमें फ़ोन आया कि हम सीपीआरडी को पाँच लाख रुपए देने को तैयार है, आप इसका जो है जलमल प्राधिकरण का एक तैयार कर दीजिए, लेकिन हमारे यहाँ लॉ डिपार्टमेंट के लोग नहीं होने के कारण हमने कहा कि हम नहीं तैयार कर सकते, आपके लॉ डिपार्टमेंट से अथवा कंसल्टेंट नियुक्त करके आप इसका एक तैयार कर सकते हैं। लेकिन दुर्भाग्य है, इतनी स्वीकृति होने के बाद भी आज 16 वर्ष बीत चुके हैं, लेकिन राज्य शासन ने अपनी नीतियों को, शासकीय जल नीतियों को लागू करने के लिए कोई भी प्राथमिकता नहीं दी है और हम एक चरण, दो चरण, तीन चरण लाने के बाद भी हमारा इंदौर के साथ साथ देश जल संकट समस्या से भारी तरह जूझ रहा।
बिल्कुल ठीक बात है सर, आपने देश की बात कही है तो हाँ, मुझे एक बात याद आ रही है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा है कि अब इन पाँच सालों में वो देश के हर नागरिक तक बेहतर तरीके से जल पहुँचाने के लिए दृढ़ संकल्पित हैं और इसके लिए बड़े पैमाने पर एक योजना भी मूर्त रूप लेने वाली है, आकार लेने वाली है, ताकि हर आदमी को रोटी, कपड़ा और मकान के साथ-साथ बेहतर जल प्रबंधन की सेवा भी उस तक पहुंचाई जाए। ये सरकार इसे लेकर संकल्पित है। तो क्या लगता है, क्या वाकई में ऐसे हालात बनने लगे हैं? और जैसा कि बार-बार कहा जा रहा है और रिसर्च में भी ये बात निकल कर आ रही है कि अगला जो विश्व युद्ध होगा, कहा जा रहा है कि वो विभिन्न देशों के बीच में पानी को लेकर होगा, जल को लेकर होगा। इन बातों में कितनी सच्चाई है और जो फॉर्मूला आपने तैयार किया है, खासतौर पर ऐसे जमाने में जब वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम पर तमाम म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस काम कर रहे हैं, तो ये जो आपका वाटर मैनेजमेंट फॉर्मूला है ये आखिर है क्या और सही मायनों में इसका क्रियान्वयन कैसे आने वाले कल में होने वाला है?
जी हाँ, बहुत अच्छा प्रश्न है।
जी।
मैं सबसे पहले देश के प्रधानमंत्री को बधाई देता हूँ कि उन्होंने इस जल संकट समस्या के वक्त हर व्यक्ति को जल प्रदाय हो, हर घर पर टोटी से जल प्रदाय हो, इसको प्राथमिकता दी है।
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल ठीक है।
लेकिन इसके साथ यह भी आवश्यक है कि जितना जल स्रोत से चला है वह पूरा का पूरा नल की टोटी पर पहुंचे।
जी, कोई लीकेजेस ना हो।
इस हेतु कोई लीकेज, इस हेतु पुनः प्रबंधन करना पड़ेगा।
जी जी।
जो फार्मूला आपने बताया है, यह फार्मूला हमारे अध्ययन में जो है तय हुआ।
जी जी। जी। ओके।
हमने इस पूरे अध्ययन को तकनीकी दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से और प्रबंधन की दृष्टि से अध्ययन किया।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
तकनीकी दृष्टि के अंदर वही बातें, स्रोत का चुनाव, जल शुद्धिकरण, रिचार्जिंग, रिसाइकलिंग, प्रभावशाली रखरखाव इत्यादि बातें थी।
जी।
उसके पश्चात आर्थिक प्रबंधन के अंदर यह बड़ा आवश्यक था कि 70 साल से अधिक इस देश को आज़ाद हुए हो गए हैं, लेकिन इस देश ने जलदर नीति का निर्धारण नहीं किया। उस जलदर नीति का भी हमने निर्धारण किया कि किस तरह जलदर नीति का निर्धारण किया जाए कि बिना लाभ हानि के लोगों को जल प्रदाय किया जा सके।
बिल्कुल। बिल्कुल ठीक है।
और प्रबंधन की दृष्टि से मैं आपको बताना चाहता हूं
जी।
कि उच्च तकनीकी ज्ञाता, कुशल प्रबंधक और अनुभवी कर्मी
जी।
के साथ साथ वित्तीय विश्लेषक, अर्थशास्त्री, विधि और ह्यूमन रिलेशन के जो और जनसंपर्क के विशेषज्ञ जो होते हैं, वे ही सब मिलकर जल प्रबंधन का पूरी तरह हल निकाल सकते हैं।
जी जी जी।
और इन सारे विशेषज्ञों को सुसज्जित कर हमने यह तय किया कि एक हमें जलमल प्राधिकरण स्थापित करना चाहिए जिसके अंदर ये सारे स्तंभ सुसज्जित हों।
जी। ओके। जी।
यह प्राधिकरण पूर्णतया स्वायत्त हो, यह अपनी योजनाएं स्वयं बनाए, उनको मूर्त रूप देने हेतु स्वयं ही वित्तीय प्रबंध करे।
ओके।
उसके पश्चात सफल रखरखाव एवं कम खर्चीला रखरखाव जो है व्यवस्था कायम करे और स्वयं ही जलदर निर्धारित करे और बिना लाभ हानि के लोगों को पानी पिलाएं और उसके पश्चात निर्धारित दरों पर लाभान्वितों से जल दर वसूली करें।
जी जी। बिल्कुल ठीक बात है। सर, अब तक का आपका रिसर्च क्या कहता है?
यह
जो अभी तक आपने रिसर्च किया है, तमाम जो नेचुरल वाटर रिसोर्सेज हैं, जो प्राकृतिक जल स्रोत हैं, उन्हें लेकर आपकी क्या रिसर्च हुई है और आने वाले कल के लिए हमें क्या कदम आज से ही उठाना होंगे, इसके लिए क्या फॉर्मूला आपने बनाया?
हमारे अध्ययन दर्शाते हैं कि जैसे अन्य विकसित देशों के समान
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
हमें सबसे पहले जो जल वितरण व्यवस्था है उसका सुधार करना पड़ेगा।
जी जी।
नगर निगम indore का स्वयं कह रहा है कि हमारा 20% जल जो है वह लीकेजेस में बर्बाद हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
200 करोड़ रुपए खर्चे, 20% अर्थात 40 करोड़ रुपए का जल व्यर्थ हो जाता है।
हम्म। जी जी।
और अपुष्ट समाचारों के अनुसार
हम्म हम्म।
समाचार पत्रों के अनुसार हमारे यहाँ 30 से 35 प्रतिशत पानी जो है लीकेजेस और लॉसेस में बर्बाद हो रहा है।
जी।
वह तो फिर 60-70 करोड़ रुपए का बर्बादी का आंकड़ा पहुँच जाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो सबसे पहले दुनिया के जिन देशों में भी जल प्रबंधन लागू हुआ है, उन्होंने लीकेजेस को और लॉसेस को न्यूनतम किया है।
हम्म, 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 बड़ी गंभीर बात है। जी।
इस हेतु हमें भी प्रयास करने होंगे।
जी।
अच्छा, जहाँ तक लीकेजेस में जल बर्बादी नहीं होती है,
हम्म, हम्म।
हम ये सोचे कि इस जल की मात्रा की बर्बादी हो रही है, लीकेजेस के कारण हमारा जल भी असुरक्षित होता है और उसके ऊपर जल आधारित बीमारियाँ होने लग जाती है, जिसका विश्व में आंकड़ा 40 लाख लोग प्रति वर्ष इन जल वाटर बेस्ड डिसीज के कारण मरते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
और हमारा देश कहते हैं कि सवा लाख से डेढ़ लाख करोड़ रुपया प्रति वर्ष दवाइयों पर, वाटर बेस्ड डिसीज पर खर्च कर रहा है।
Okay, okay.
इस तरह जो है सबसे पहले हमें लीकेजेस को न्यूनतम करना पड़ेगा और कई देशों ने इसको जिस तरह जीरो वेस्ट मैनेजमेंट की पॉलिसी के अनुसार हमें कार्य करना पड़ेगा। जहाँ हमारे लीकेजेस बंद हो जाएँगे, उसके पश्चात हमें यह भी आवश्यक है कि हमारी जल टंकियों का डिजाइन इस प्रकार हो कि वह अच्छा प्रेशर, अच्छा दबाव बन, बना सके, क्योंकि वर्तमान में कम दबाव होने के कारण पहले गड्ढा खोदना पड़ता है या नीचे जमीन में टंकी बनानी पड़ती है, फिर हम उसको ऊपर ले जाते हैं।
जी, जी, बिल्कुल। बिल्कुल सही है।
इसके कारण प्रति व्यक्ति प्रति परिवार एक यूनिट एक्स्ट्रा खर्च करना पड़ा है, अर्थात 220 या सवा दो सौ रुपया प्रति माह उनको दो, सवा दो सौ बिजली का और 500 रुपये प्रति व्यक्ति दवाइयों खर्च। तो हमें पानी 1000 रुपये प्रति माह से कम नहीं पड़ रहा है। इसलिए हमें टंकियों का डिजाइन इस तरह करना पड़ेगा, पूरी वितरण व्यवस्था को प्रेशर लाइन के रूप में डेवलप होना का कि हमें बिना खड्डा खोदे हम दूसरी तीसरी मंजिल तक पानी पहुँचा देवें और उसको वैज्ञानिक और इंजीनियरिंग के हिसाब से हमें डिजाइन करना पड़ेगा। जहाँ हमारी वितरण व्यवस्था और टंकियाँ सुधर गई, उसके बाद आता है कि मीटरिंग व्यवस्था कायम की जाए। मीटरिंग व्यवस्था नहीं होने के कारण अवैध कनेक्शनों की भरमार है, उसके कारण बहुत बड़ा जल बर्बाद हो रहा है। इसलिए हमें मीटरिंग व्यवस्था कायम करके और जल दर निर्धारित करके हमें लोगों को दर्शाना होगा कि जितना जल का उपयोग कर रहे हैं उतने का आपको पेमेंट करना होगा, कम बर्बादी होगी। और दूसरी बात यह है कि जल दर, मीटरिंग व्यवस्था नहीं लागू होने से हमारे यहाँ फ्लैट रेट जो है प्रणाली चल रही है, फ्लैट रेट के अंदर जल का दुरुपयोग हो रहा है और गरीब की कीमत पर अमीरों को पानी पिलाया जा रहा है, क्योंकि जिनकी कम कैपेसिटी है गरीबों की, उनसे भी वही चार्जेस ले रहे हैं। जो कारों को धोते हैं और बगीचों को सींचते हैं उनसे भी वही दरें ले रहे हैं। तो इसलिए मीटरिंग व्यवस्था कायम करना हमारा परम कर्तव्य है। इसके पश्चात एक और महत्वपूर्ण टेक्निकल मुद्दा है डबल पाइपलाइन सिस्टम का। मैं पूछना चाहता हूं हमारे नीति निर्धारकों से, क्या दुनिया के ऐसे देश हैं जहां फ्लश में भी जल शुद्धिकरण के पश्चात पानी बहाया जाता है? हमें पीने का पानी तो मात्र 10-15% लगता है, 10 लीटर प्रति व्यक्ति लगता है। फिर हम उसके पीछे पूरा का पूरा 100 लीटर प्रति व्यक्ति का शुद्धिकरण करने की हमें आप क्या आवश्यकता है? क्या टॉयलेट में पानी, वॉशिंग में पानी या बाग बगीचों में देने का पानी या फर्श धोने का पानी हम बिना ट्रीटेड नहीं दे सकते? कितना शुद्धिकरण में हमारी कीमत लग रही है। इन सारी व्यवस्थाओं को उन्नत देशों ने डेवलप किए गए, उसमें जर्मनी की बात हो, ऑस्ट्रेलिया की बात हो, स्पेन की बात हो या जितने भी विकसित देश हैं, उन्होंने डबल पाइपलाइन सिस्टम डाल रखी है, एक से जल शुद्धिकरण। और हम वह पानी जल शुद्धिकरण का दे सकते हैं कि घरों पर से हम ये जितने भी हमने जो है जल शोधन के उपकरण लगा रखे हैं उन सबको हटाया जा सकता है। इन सारी बातों को ध्यान में रखकर हमें टेक्निकली जो है इसको सक्षम बनाना पड़ेगा और इसके पश्चात हमें जल दर नीति का निर्धारण करना कैसे वसूले, बहुत मामूली सी बात है। लेकिन हमने 70 साल बाद देश में पहली बार जल दर नीति का निर्धारण किया। जल दर नीति के हमारे सिद्धांत यह थे कि जल दर नीति इस प्रकार निर्धारित की जाए कि गरीबों के ऊपर आर्थिक रूप से, वित्तीय रूप से विपरीत प्रभाव नहीं पड़े और सभी को न्यूनतम पीने का जल, न्यूनतम जल जो है वह चाहे निम्न आय वर्ग हो, मध्यम आय वर्ग, उच्च वर्ग, उनको एक ही दर पर मिले। और उसके पश्चात ऐसे जल दर निर्धारित किए ताकि लोग पानी को बर्बाद करने से पहले इतनी कीमतों को उनको पानी का सम्मान जो है समझ में आने लगे।
बिल्कुल ठीक बात है, बड़ी बात।
ये जल दर नीति का हमने इस तरह निर्धारण किया और उसके अनुसार यह करने के पश्चात हमने पाया कि हमारी पूरी की पूरी व्यवस्था जो वर्तमान व्यवस्था है वह संशोधित व्यवस्था, व्यवस्था में कन्वर्ट हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है।
जी जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और जब यह परिवर्तित हो जाती है और यह सारी बातें हो जाती है, जलदर नीति का निर्धारण हो जाता है और उसके पश्चात हमारा 140 करोड़ रुपए का, जिसकी एक एक रुपए की गणना है इस प्रोजेक्ट में, वह नहीं घाटा हमें रहता है।
बिल्कुल ठीक बात बिल्कुल।
यह सबसे बड़ा। इसके पश्चात जो दूसरे चरण में हमने जो अध्ययन किया उसके अनुसार हमें रिचार्जिंग की आवश्यकता थी, रिसाइकलिंग की आवश्यकता थी, जल बचत की आवश्यकता थी। उसको हमने फिर उत्कृष्ट व्यवस्था में कन्वर्ट किया कि वह कैसे हो सकती है, रिचार्जिंग कैसे हो सकता है, रिसाइकलिंग कैसे हो सकता है, जल बचत के प्रणाली को कैसे लागू किया जा सकता है। तो वह करने के पश्चात हमें मालूम पड़ा कि हमें तो नर्मदा से 50 प्रतिशत जल ही लाना होगा। इस प्रकार हमारा बेहतर जल प्रबंधन व्यवस्था हमने आंकड़ों के साथ में तैयार करके शासन के समक्ष फिर से रखी।
बिल्कुल ठीक बात है। चलिए, बड़ी बात है। यहाँ पर एक चीज़ बहुत गौर करने वाली है जो कि चर्चा में निकल कर आई है कि आज हम इस दौर में सांस ले रहे हैं जब हम स्मार्ट सिटी डेवलप करने की दिशा में कदम बढ़ा रहे हैं, रफ्तार पकड़ रहे हैं। ऐसे में स्मार्ट सिटी में कैसे स्मार्ट WATER MANAGEMENT SYSTEM को लागू करना होगा, इस गहन विषय पर जो है चिंतन किया है अजीत सिंह नारंग साहब ने। और साथ ही साथ वो सरकार को लगातार जगाने की कोशिश में है कि सरकार के तमाम नुमाइंदे आज जाग जाएँ और एक बाकायदा नीति के साथ में सरकार इस स्मार्ट WATER MANAGEMENT SYSTEM को लागू करे, ताकि सही मायनों में हम जल है और तो कल है का जो नारा है उसे ना केवल आत्मसात कर पाएँ, बल्कि सही मायनों में हमारे जीवन में जल का जो महत्व है उसका पाठ भी हम देश के हर नागरिक को पढ़ा पाएँ। सर, अभी तक आपकी लड़ाई कहाँ तक पहुँची है शासन स्तर पर, जैसा कि आपने जानकारी दी, दर्शकों को बताया, तो अब अभी आप तक कहाँ तक आप पहुँच पाए हैं, किन अधिकारियों से आपकी चर्चा हो गई है, क्या कोई मंत्रिमंडल भी जो है इस विषय को लेकर गंभीर आपको नजर आता है, और किस तरह से आपने जो पूरा प्रस्ताव तैयार किया है, बड़े शोध के बाद जो तमाम तथ्य निकल कर आए हैं, क्या ये तथ्य सरकार तक आपने पहुँचा दिए हैं?
जी, पहले जब हमने 2003 में ये प्रोजेक्ट बनाया था उस समय 26 करोड़ रुपए का घाटा हो रहा था, जो बढ़कर 140 करोड़ का हो गया है।
जी। जी। ओके। हम्म।
इस तरह हमने पूरी की पूरी रिपोर्ट का जो है उसमें संशोधन किए, आज के आंकड़े लिए, वर्तमान घाटा लिया और पूरे अध्ययन के पश्चात इसको कैसे बिना लाभ हानि के चला सकते हैं, घाटा कैसे कम कर सकते हैं, 50% पानी से हमारा कैसे गुजारा हो सकता है नर्मदा के, वे सारी की सारी रिपोर्ट हम पिछले माह लेकर भोपाल में मिले।
हम्म, हम्म, जी। हम्म। हम्म, हम्म, जी। ओके।
सबसे पहले हम माननीय दिग्विजय सिंह जी से, जिन्होंने पहले इसकी सैद्धांतिक मजदूरी मंजूरी दे दी थी, उनसे मिले।
ओके, ओके।
वह उन्होंने हमें काफ़ी समय दिया, पूरी रिपोर्ट को देखा, समझा, और मैं तो ये कहता हूँ कि इतने इंटेलिजेंट है कि उनके आँखों के सामने पुराना परिदृश्य उपस्थित हो गया और हर आइटम की वही जिक्र करने लगे जिसका हमने पहले जिक्र किया था।
ओके।
और उसके पश्चात कुछ और नए संशोधन में, नए प्रस्ताव में हमारे से डिस्कशन किया और यह कहा कि मैं इस अवधारणा को लागू करने हेतु, बिना लाभ हानि की अवधारणा को लागू करने हेतु, जल संरक्षण की अवधारणा को लागू करने हेतु माननीय मुख्यमंत्री जी के पास स्वयं जाऊंगा।
ओके।
हम धन्यवाद देते हैं जीतू पटवारी जी का, जिन्होंने अपने ही पर इस मुद्दे की को महत्वपूर्ण मानते हुए माननीय जयवर्धन सिंह जी को अपने निवास पर बुलाया, उनसे हमारी चर्चा हुई। उन्होंने पूरी चर्चा को जो है विस्तृत रूप से समझा और आश्चर्य प्रकट किया कि 140 करोड़ रुपए का घाटा कैसे कम हो सकता है, 50% नर्मदा के पानी से indore का कैसे गुजारा हो सकता है। मैं इसका पूरा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देखना चाहता हूँ, इसको समझना चाहता हूँ, इस पर आपका क्या कहना है। तो जीतू पटवारी जी बोले कि आप indore आए, आपके सामने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन रखा जाएगा और देश में जो जल संकट व्याप्त है उसको मद्देनजर रखते हुए इन प्रस्तावों पर जरूर विचार करना चाहिए, क्योंकि मैं इन विचारों से पूरी तरह सहमत हूँ। इस प्रकार जो है हम इसको पुनः उठा चुके हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी को भी हमने जो है हमारे यहाँ से जो है ईमेल पर इस तरह के प्रस्ताव भेजे जा चुके हैं और उन्होंने भी नगरीय प्रशासन विभाग से कहा है कि हमसे संपर्क करके इसको जो है पूरा का पूरा इसकी अध्ययन रिपोर्ट तैयार की जाए।
चलिए, बड़ी बात है, यहाँ पर शासन स्तर तक जरूर जो है नारंग साहब की लड़ाई पहुँच गई है और वो जनता को भी अब जागरूक करना चाहते हैं और शायद यही वजह है कि अब तक के जीवन का जो उनका सार है या कहा जाए अब तक के जीवन का जो अनुभव है और जो निचोड़ उन्होंने WATER MANAGEMENT SYSTEM में तैयार किया है, निकाला है, वो निचोड़ अब सरकार तक पहुँच गया है और उम्मीद की जा सकती है कि ये बड़ा प्रस्ताव जो कि indore, जिसे कि महानगर की शक्ल लेता, एक आकार लेता शहर माना जाता है और कहा जाता है कि मध्य प्रदेश की मिनी मुंबई है indore, इस मिनी मुंबई में कैसे एक स्मार्ट WATER MANAGEMENT SYSTEM लागू किया जा सकता है, इसकी ज़रूरतों को लेकर जो है उनका पूरा पूरा ध्यान केंद्रित है और साथ ही साथ वो पूरा जोर भी दे रहे हैं कि शहर का हर बाशिंदा उठ खड़ा हो ताकि बेहतर ढंग से जल प्रबंधन का नारा बुलंद किया जा सके। नारंग साहब, जाते जाते आपके बारे में कहा जाता है कि आप यूँ तो पेशे से इंजीनियर रहे, लेकिन आपने समाज के हर पहलू को छुआ है। जब जब समाज में किसी मुद्दे को लेकर चिंतन हुआ है तो आप सबसे आगे नेतृत्व करने के लिए खड़े हुए हैं। तो ऐसे में ये आपको लगता है कि जो बेहतर जल प्रबंधन का फॉर्मूला निकल कर आ रहा है ये सही मायनों में इसे लागू किया जाएगा और इसमें जो तमाम सरकारी अवरोध हैं वो भी बहुत हद तक जो है दूर किए जा सकते हैं, और जनता से आपकी क्या उम्मीदें हैं कि जनता कैसे इसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित करे?
मैं आपको बताना चाहता हूँ
जी जी।
कि सचमुच में इस देश की सरकारों को
जी।
आगे आना होगा।
बिल्कुल।
जो जल संकट की विश्व स्तरीय रिपोर्ट आ रही है, उनके अनुसार जो नासा ने अध्ययन किया है उसके अनुसार भारत में अंधाधुंध जल दोहन हो रहा है।
जी। जी।
2005 से 2008 के बीच में पंजाब, राजस्थान, हरियाणा में तेरह दशमलव एक अरब क्यूबिक मीटर पानी का भूजल का दोहन होना था, लेकिन वह दोहन सत्रह दशमलव सात अरब क्यूबिक मीटर किया गया है। अब पंजाब, राजस्थान, हरियाणा के पश्चात सारे देश में अंधाधुंध दोहन की होड़ मच चुकी है। indore का ही उदाहरण ले, इन मालवा प्रांत का उदाहरण ले, तो मैं आपको बताता हूं कि 25 से 30 ब्लॉक, जिसमें indore के सांवेर और देपालपुर, ratlam के पिपलोदा, ratlam, जावरा, जहां पर डेढ़ सौ परसेंट से ऊपर से लेके एक सौ अठहत्तर परसेंट का दोहन होने लगा है, अर्थात 100 लीटर जल पानी में जा रहा है तो उसका दुगना के करीब पानी दोहन हो रहा है।
जी। जी।
वे सारे के सारे इन क्षेत्रों को राजस्थान की ओर, रेगिस्तान बनाने की ओर ले जा रहे हैं। इसी प्रकार 100% के आसपास, पिचासी से 100% जिसे ग्रे वाटर जोन कहते हैं, उसके अंदर भी 15 से 20 ब्लॉक आ गए हैं।
जी।
जो उसके बाद एक वाइट जोन है, एक ग्रे जोन है, एक डार्क जोन है, इन सब में संख्या बढ़ती जा रही है और हम जितना भूजल जमीन में डाल रहे हैं उससे कई गुना दोहन कर रहे हैं। इसके पश्चात वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट ने एक बहुत ही ऐसी रिपोर्ट चिंता की दी हमें कि आने वाले वर्षों में जल संकट समस्या से जूझने वालों देशों की पानी के कारण अर्थव्यवस्था कमजोर पड़ जाएगी।
जी।
उन्होंने उन्होंने कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था 14% तक सिकुड़ सकती है और जीडीपी जो है वो भी 6% कम हो सकती है।
बहुत गंभीर बात है ये। जी।
इसी तरह ब्रिटेन कोलंबिया यूनिवर्सिटी के एक अंतर्राष्ट्रीय प्रोफेसर ने कहा है कि अगले 40 वर्षों में भारत दुनिया का जल संकट समस्या से जूझता हुआ एक प्रमुख देश होगा। और इसी तरह की रिपोर्ट वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूशन ने भी जो है, वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूशन ने भी दी है। इन सारी रिपोर्टों ने बता दिया है कि हम कितने आने वाले संकट में जो है पड़ने वाले हैं। और अगर इसी तरह भूजल समाप्त होता गया, जो प्रति व्यक्ति आज़ादी के समय पाँच हज़ार क्यूबिक मीटर था, अब जाकर के 1500 के करीब आ चुका है और 2025 से 50 से भी तेरह सौ, साढ़े तेरह सौ से लेके ग्यारह साढ़े, उस समय हमारा 30% एग्रीकल्चर प्रोडक्ट कृषि उत्पाद कम हो जाएंगे।
जी, जी।
तो कृषि के क्या मायने होंगे अगर जल नहीं मिलेगा, पेयजल नहीं मिलेगा, इसके क्या मायने होंगे।
बिल्कुल।
इन सारी बातों ने हमें प्रेरित किया है कि हम देश में इस बात की चिंता करें कि हम आने वाली पीढ़ी को, अगली सदी को जल किस तरह जो उपलब्ध करा पाएंगे, और यही हमारे अध्ययन का मुख्य मुद्दा था।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बड़ी बात है। अध्ययन का मुख्य मुद्दा भी यहाँ पर दर्शकों ने जान लिया है और उम्मीद की जा सकती है कि मध्य प्रदेश की सरकार इस दिशा में ठोस कदम न केवल उठाएगी बल्कि मालवा की एक पुरानी कहावत है कि पग पग रोटी डग डग नीर, उसे क्रियान्वित करने के लिए, उसे आत्मसात करने के साथ में जो है इस स्मार्ट WATER MANAGEMENT SYSTEM को लागू करने की दिशा में अपने कदम जो है तेजी से आगे बढ़ाएगी। साथ ही साथ ये भी उम्मीद की जाना चाहिए कि आम जनमानस जो जनता है वो भी पानी के सदुपयोग पर ध्यान दे, खासतौर पर water recharging system, water harvesting system की अनिवार्यता जरूर यहाँ पर नगर पालिका निगम ने यहाँ पर लागू कर दी है, लेकिन उसके बावजूद कई बार ऐसा देखने में आता है कि आम जनता जो है जागरूकता के अभाव में पानी का दुरुपयोग करती है, जो कि कहीं ना कहीं हमें आने वाले कल के जो संकट के करीब ले जा रहा है। तो बहरहाल यहाँ पर उम्मीद की जा सकती है कि जनता भी अपनी भागीदारी इसी तरह से निभाएगी और जैसे कि वाटर एक्टिविस्ट अजीत सिंह नारंग साहब ने यहाँ पर दर्शकों को बताया कि लगातार वो कई सालों से रिसर्च कर रहे हैं और उनकी जो रिसर्च है वो अब इस मुहाने पर आकर खड़ी हो गई है कि हमें आने वाले कल के लिए जल मल प्राधिकरण का न केवल निर्माण करना होगा बल्कि जल को सहेजने के साथ-साथ जल के प्रबंधन पर भी गंभीर रवैया अपनाना होगा, तभी सही मायनों में हम हमारे भारत देश को जल प्रबंधन के मामले में भी अव्वल मना पाएंगे। जिस तरह से हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इन पांच सालों में जल को हर घर तक पहुंचाने के लक्ष्य की दिशा में कदम बढ़ा रहे हैं, उम्मीद है कि मध्य प्रदेश की सरकार भी इस दिशा में सकारात्मक कदम बढ़ाएगी। नारंग साहब, आपने बहुत सारा यहाँ पर समय दिया, दर्शकों से अपने अनुभव साझा किए और आपकी ये जो गंभीर और गहन जो रिसर्च है ये आपने यहाँ पर दर्शकों को बताई। उम्मीद की जा सकती है कि आपकी ये लड़ाई जरूर रंग लाएगी और आने वाली नई पीढ़ी जो है आपके इन तमाम पाठों को सबक के रूप में लेगी, ताकि सही मायनों में हम जल प्रबंधन की दिशा में सही दिशा में आगे कदम बढ़ाए जा सकें। MP News की इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। आपको ये खास कार्यक्रम कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। यदि आप ये खास कार्यक्रम टेलीविजन पर देख रहे हैं तो अपनी प्रतिक्रिया हम तक या नारंग साहब तक जरूर पहुंचाएं। यदि आप यही खास कार्यक्रम यूट्यूब या फेसबुक पर देख रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी प्रतिक्रिया लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए लगातार बने रहिएगा आपके अपने न्यूज चैनल MP News के साथ। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।
नमस्कार।